यह जो होंडा की गाड़ी है छोटी मिनी कार है और स्पोर्ट्स लुक में जो दोस्तों यह गाड़ी और यह जो गाड़ी का मॉडल है S6 60 यह model है और बड़ी ही शानदार गाड़ी है दोस्तों तो सोचा आज की जो वीडियो इसमें कुछ इंट्रस्ट्रिंग आप लोगों को दिखाया कर दोस्तों कैसे हैं क्याल जाल है मीदर सल्वू ठीक होंगे तो दोस्तों आज जिस मैं गाड़ी में बैठा हूं देख सकते हैं यह जो हॉंडा की गाड़ी है चोटी मिनी कार है और sports look में यह जो गाड़ी और यह जो गाड़ी का model स एक सिक्स सिक्स्टी यह मॉडल है और बड़ी ही शानदर गाड़ी यह दोस्तों तो सोचा आज की जो वीडियो इसमें कुछ इंट्रस्ट्रिंग आप लोगों को दिखाया जाए तबहीं यह जो गाड दोस्तों यह DLR लाइट जब यह जलती है तो बहुत ही प्यारी लगती है और इसके लावा यह आप देख सकते हैं थोड़े थोड़े से जहां क्रैक्स मुझे नजर आ रहे हैं बाकि इसके नंबर प्लेट है यह आप देख सकते हैं कि लहुर के रिजिस्ट्रेशन है यह गाड गाड़ी पेना कटने रही है और इसके टायरी खर दिखांए तो टायरा में अलावयरियु है और टायरी आपने सेमें अभी जो है रावा यह से लिहां दोस्तों अभी गाड़ी यहाप देख सकतें यहां पर पास इनतर で पीछे है, जियाँ दोस्तो, ज़ातर गाड़ी का इंजन ज़ब अभी तक अभी तक मैंने जितनी भी गाड़ी आपको ھत्स बिड़ते श्राखा को इंजन आ गादे हैं जो इंजन निजन हाँ है लेके ज एस्का पेशे लिए क्योंकि इसके जो लुक है वो स्पोर्ट्स कार की तरह बनाई गई है और इसके लावा दोसे इसका बैक बंपर है आप पीछे से देख सकते हैं माशाला से वो भी काफी बेतर हालत में है अब दोस्तों इसका जो एंटिरियर है वो आप लोगो दिखाते हैं इसके एंटिरियर क देख सकते हैं माशालों से और सबसे जरूरी बात कि यह देखें यह जो गाड़ी है यह पुश स्टार्ट गाड़ी है और इसके लावा इसका जो स्टेरिंग है मल्टी मीडिया की ऑप्शन मजूद है मैनुवल में यह गाड़ी है सिक्स गेर ऑप्शन उपर लिखा हुआ है और इसके लावा इसका जो एसी है दोस्तों वह फुल टाम चिल्ड है स्क्रीन लगी हुई है अंदर से जो गाड़ी के मैट सांट में डस्ट वज़ए रहे नजर आ रही है इसका मतलब कि गाड़ी थोड़ सी क्लीन होने वाली है सर्वस होने वाली है स्पीकर्स गारा लगी जी तो दोस्तों यह देखें जी इसका जो इंजन है यह इस तरह खुलता है पिछे से और इसका जो इंजन है यह ए 5… सिक सी में यह गाड़ी और इसका जो इनजए न दोस्तों यह टर्बो में है तर्बो मतलब डबल वावर बागि इसके कुपए आप चेक करें कुपबो की जो केंडिशन है माशाला से जबर दसता है और इसका जो बॉनएट है उसकी जो सीले है माशाला से वह भी अपनी जैनिय 21 है मतलब कि 2016 का यह model है और 2021 की इंपोर्ट है जो इसका नंबर लगा वह वह लगा हुआ है गाड़ी की जो कंडिशन है आल्मोस बहुत जबर्दस हालत में यह गाड़ी है और इसकी जो डिकी है वह आगया वाली साइड वे और जो इसका इंजन है वह पिछे वाली साइड वे ह और दोसे यह जो है फ्यूल एवरिज जो है यह बहुत जबर्दस फ्यूल एवरिज आपको देती है तकरीबन 22-23 किलो मेटर जो है पर लीटर के हिसाब से यह आपकी फ्यूल एवरिज देती है और 660 में इसका इंजन है टर्बो इंजन है इसका जो के बहुत जबर्दस पा चाहँजार प्राइज फिक्स नहीं है आप यहाँ पी आएं गाड़ी फ़िसर्ट करें देखें गाड़ी अगर आपको पसंद आती है अगर आप polskड़ अिक्राइव कर दे हैं तो में नाजं कगा और आप04 वीडियो के नोटिफिकेशन है गार्डियों के बारे में वो आप लोगों के मिल सकें इसी के साथ अजाज़ चाहता हूं मिलते है नेक्स वीडियो में अल्ला आफिज